हेलो दोस्तों स्वागत है आपको अपनी यूटूब च्वेनल 2020 क्लासेश पर जैसा कि आप लोगों को पता है कि नौद वीडिया लेकर एक्जाम नजदीक आ गया है जो कि 29 अप्रेल को है तो इसी के लिए लाए हैं हम आपके लिए चालिस इंपॉर्टेंट कुष्चन माचिक यूगत पर एक छड़ के लिए तो वीडियो को पूरे देखिए लाइक करिए सब्सक्राइब वीडियोनुट तो चलिए चलते हैं अपने पर देखिए क्या पहरा है था इस तरू दिए क्या पहलता है कि प्रस्ण संख्या एक से चार में प्रतेव प्रस्ण में Čट चिट्र एक और भी और दर्साइगए हैं और थो छित्रों में 300 कि इसी विज़ीं है जबकि एक चित्र अन्ने से भीन है अन्ने से भीन चित्र का चयन करें अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओयमार उत्तर पत्रिका में प्रश्न की संगत संक्या के सामने वाले वृत को काला करें मतलब दूस्तों हमें यह इसमें बताना है कि सबसे भी नाकिति काउंस यह तो वह ही आहम लोगों का एंसर हो जाएगर तो चलिए देखते हैं ओर तीसरे में देखिए थी मुलित कोनें पर नहीं है और च embodiment में देखिए तीन मुलित कोनें पर आगपुञाते हैं ने में हमके कि मैं हैं तो चली चलते अगले खुशन कर देखिए कि दूसरे कुश्चन के पहले आप सर्ल में देख़िए कि चोटी सी बड़ी लाइन गई है ओर expelled कесь और दूसरे आप संप देखिएंप कि सैं बड़ी लाइन के ऑ्र बड़ी लाहने का इए और तीसरे में देखिए कि बड़ी से चोटी गाई है और छोटी से निकली है अरो और आपस़न झीए क्योंकि ये बड़े से चोटे में गई है और और लॉक्स बाकी से 3 चोटे से बड़े में गाई है चलिए अगले कुछिन पर देखिए कि इसमें देखिए कि आपसन नमबर A में देखिए कि इसमें चार मल्टिप्लाई के चिन हैं और आपसन नमबर B में देखिए पांच हैं आपसन नमबर C में देखिए चार हैं आपसन नमबर चार वर्ग हैं और दूसरे में चार वृत हैं और तीसरे में चार आयत हैं और तीसरे में और चोथे में तीन ही आकरती हैं क्योंकि देखिए बाकी सब में चार चार हैं और चोथे आपसन में तीन हैं तो आपका आपसन नमबर डी आपका बिल्कुर राइट होगा चलिए अग kama B, Kama C D से चिन्नी चार उत्तर चितर दिये गए हैं। उत्तर चित्रों से प्रश्न चितर के संवर चितर को चुने तथा अपने उत्तर को दरत आने के लिए मुझत के सामने वुर्द को घालने के हुप तो दोस्तों वित individual कने बताना एकिस मान आकरती कौंसी हैं तो जो मिलती रहेगी वही आपका answer होगा तो देखिए ऐसी आक्रति कहाँ पर मिल रही है ऐसी आक्रति मिल रही है auction नंबर A देखिए क्योंकि like है यहाँ पर और यहाँ पर ऐसी गया है तो आप especant नंबर A ही मिल रहा है तो आपका आपसर नमबर A बिल्कुल राइट होगा तो चलिए चलते हैं अगले कोशन पर देखिए अची आकरती कहां पर मिल रही है आपसर नमबर A में और बाकी आपसर नमबर A बिल्कुल राइट होगा तो चलिए चलते हैं अगले कोशन पर देखिए क्या कह रहा है कि देखिए पहले एक लिखा है दूसरा दो लिखा है तीसरा चार फिर तीन पांच आठ फिर छे साथ नौ ऐसी अकरति कहां पर बन रही है देखिए कि कौन सा एक दो चार है और तीन पांच आठ तो आपसन नमबर डी आपका बिल्कुर राइट हो अगर बाकी स भी ट्रेंगर और यहां पर ऐसी आकरति बनी ही तो आपसन नमबर बी आपका बिल्कुर राइट होगा क्योंकि यही समान है बाकी सब असमान है तो चली चलते हैं अगले कुशन पर देखिए इसमें देखिए क्या लिखा है कि प्रस्न संख्या 9 से 12 में बाई और एक प्रस् परिवर्तन प्रस्निक चित्र का पैटर्न पूरा करने के लिए प्रस्निक चित्र के लुक्त भाग में बिठाया जासके अपने उत्तर को दर्साने के लिए वह अमार उत्तर का त्रिका में प्रस्निकी संगत संख्या के सामने वाले वृत को काला करें तो इस आकरति को पूर पूर्द बनाना है तो काहों से आकरति हो जाए तो आकरति पूर्ट हो जाएंगे तु अपका एंसर ऑगा तो देखिए क्षशन ब printing किस सभ सबर से हाँ पर भी एक वर्ड लगा है याँ पर भी और यह तो यह watching वर्ड लगना चाहिए और यहां पर side में जो border बना है यहां भी बनना चाहिए तब ही आकरती पूर्ड होगी तो कहां बन रहा है जो कि सीधा सीधा बनना चाहिए तो option number A आपका बिल्कुर right है बाकि सब गलत है तो देखिए option number adoption number question number 10 में देखिए कि ऐसी आकरती कहां पर बनेगी कि की सब सीधी है तो तो आप जादे कि वीमिनी सी आपको बिल्कु और रहे आप सार्गरी आंपको है क्योंकि एक स्वेटः टो फिर से वीर्वर होगा च्रम का कर उसका था ऑकडरव पर तो समय और इसका opposite यह हो जो की ऐसी ऐसी ऑसी लाइन बनेगी ऐसी तीन लाइन है और यहां पर एक उरित तो कैसी बने तो option number D है आपका बिल्कुर right हो क्योंकि option number D ही चाहिए बागी सब कही से mistake हैं तो question number 12 देखिए क्या कह रहा है कि सब में एक वृत बना है और सम्में ऐसी आकरती बनी ही तो देखिए कैसी आकरती बनने चाहिए तो यहां पर एक लाइन और बढ़ेगी यहां पर भी तब रित पूरा होगा तो यहां पर बनेगी तो यहां पर वर्ग होगा और यह ऐसी और आकरती बनेगी और यहां पर भी कटिंग होगी तो आपसन नंबर कौन सा होगा आपसा आपका होगा आपसन नंबर भी आपका बिल्कुल राइट हो क्योंकि यहीं आकर्दी एकदम मिल रही है तो चलिए चलते अगले कुश्चन पर देखिए क्या कह रहा है दिया है निर्देश में कि प्रश्ण संक्या 13 से 16 में बाइं और 3 प्रश्णी चीतर दर्शाय गए हैं तथा 14 चीतर के लिए इस्थान छोड़ा गया है प्रश्णी च चीतर के खाली अस्थान में प्रतिस्थापिक किया जा सके अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओयमार उत्तर पत्रिका में प्रश्णी की संगत संक्या के सामने वाले वृत को काला करें तो इसमें भी आप आकर्दी देखिए कि इसमें चौती आकर्दी में क्या बनेगा त तो यहां पर देखिए यह एक बलट रहा है यहां पर चार है तो यहांपर 5 हो जाएगा तो देखिए कौन सा बनेगा और गोगोट किसा आपका क्या सी एक से तो अब कितनी बाई आजिए आपका एक और आजाएगा तो आपका कौन सो बनेगा तो आपसान नंबर भी आपका बिलकुर राइट होगा तो चलिए चलते हैं अगले कुश्चन पर देखिए क्या कह रहा है कि आपसान नंबर कुश्चन नंबर 14 में देखिए कि यह ऐसी आकरती बनी है जो कि ऐसी है और यहां पर ऐसी आकरती बनी है यह देखिए कि clock wise घून जा रही है यहां से यहां पर आ जा रही है जो कि यहां पर बन रहा है अब यहां से यहां पर आ जा रहा है अब यहां से यहां पर आ जाएगा जो कि कौन सी आकरती बनेगी आपकी आकरती बनेगी आपसना नमबर B आपका बिल्कूर रायट होगा है, जोकि एक कौने से एक कौने पर आ रही है, तो आपसना नमबर B आपका बिल्कूर रायट होगा, तो चली चलते हैं अगले को शन पर देखिए क्या कहरा है, ऐसी चित्र है जिसमें 6 गोले आ गए हैं और एक व Burit आपन गया कह रहा है कि पहले में चार जोड़े गए हैं फिर दूसरे में देखिए तीन एक रहा ही है था थे तो can करदेश में की प्रश्ण संक्या 17 से 20 में प्रत्य प्रश्ण में दो प्रश्ण चित्रों के दो सेट दिये गए हैं दूसरे सेट में एक प्रश्ण चित्रों में एक निश्ची संबंद है इसी तरह का संबंद दूसरे सेट के तीसरे तथा चाउथे पत्र चित्र में भी होना होना आश्यक है उत्तर चीतर में उस चीतर का चयान करें जो प्रशनी चीतर को प्रभावित प्रतिस्थापित करेगा अपने उत्तर को दर्शाने के लिए ओयमार उत्तर पत्रिका में प्रशनी की संगत संक्या के सामने वाले वृत को काला करें तो इसमें चौथी अकर्ची आ आ जा रहा है यहां पर तो ऐसी ही यह बीच में देखिए इसके त्रिभुज में भी ऐसी है तो ऐसी वाला आपका गैप आ जाएगा तो आपसान नंबर भी आपका बिल्कुर राइट होगा तो चलते हैं अगले कोश्चन पर देखिए क्या कह रहा है अठारा नंबर कि एक त्रिभुज के अंदर एक वृत है तो अब दूसरे आपसन में देखिए कि वृत बाहर निकलाया हो त्रिभुज अंदर चला गया और त्रिभुज कलर हो गया है तो इसमें भी ऐसा होगा कि द रहा है कि एक वर्ग है जिसके बगल बगल कट किया गया है और चार कट है तो चार मल्टिप्लाई के चिन आ गया और एक त्रिभूज है जिसके तीन कट किये गये हैं तो तीन कट है तो तीन मल्टिप्लाई के चिन आएंगे तो आपसर नंबर भी आपका बिल्कुल राइट हो तो चलिए चलते हैं अगले कुश्चन पर देखिए क्या कह रहा है इसमें देखिए क्या कह रहा है कि ऐसा चीत रहे तो एक और जुड जा रहा है दूसरे में देखिए कि ऐसे हो जा रहा है ऐसे और ऐसे और ऐसे तो आपसन नमबर इसमें भी देखिए कि ऐसे हो जाएगा और और ऐसे ऐसे तो ऐसे जूड़ जाएगा तो आपसन नमबर कौन सा होगा आपसन नमबर डी आपका बिलकुर राइट आपसन होगा तो चली चलते हैं अगले कुशन पर देखिए क्या कह रहा है कि दिया गया कि निर्देश में एक प्रशन संख्या 21-24 में प्रशन चित्र के र दर्शाया गया है दाईयोर की चित्र से जै मिती चीतर को पूड करने वाले चीतर को गयात करें ताथ अपने उतर को दर्शाने के लिए और उतर पत्रिय के में प्रशन पिसन पिसन्गल संक्या के सामने वाले उवice को जो करें तो इसमें हमके दोस्तों बताना है कि आकर्थी पूर्ड करने है कि कौन सी आकर्थी मिलकर एक आकर्थी को निर्मान करेंगी तो चलिए देखते हैं कौन सी आकर्थी बनेगी तो इसमें देख़िए कि आपका option number C आपको बिल्कुर right होगा क्योंकि यहाँ पर देखिए ऐसी आकरती बनेगी जो कि यहाँ पर है मुझूद है तो option number C आपको बिल्कुर right होगा और बाकी कहीं न कहीं से गलत है तो चलिए चलते हैं अगले question पर देखिए कि ऐसी आकरती में कौन सी आकरती आ जाएगे तो option number C आपको बिल्कुर right हो क्योंकि इसमें देखिए कि ऐसी आकरती आना चाहिए तो ऐसी आकरती option number C है बाकी सब में देखिए यहाँ पर यहाँ से कटा है जो कि यहाँ सकटना चाहिए इसमें वृत बना है जो कि वृत नहीं बनना चाहिए option number D भी गलत है क्योंकि यहाँ पर ऐसा नहीं होना चाहिए तो option number C में ऐसा है तो option number C आपका विल्कुर right option होगा तो चले चलते अगले question पर देखिए कि देखिए पर यहाँ पर ऐसा चेत्र बना है तो यहाँ पर ऐसा त्रिभुष जूड़ा है जो कि यहाँ पर भी ऐसा त्रिभुष जूड़ना चाहिए तो ऐसा त्रिभुष कहा है तो option number C आपका विल्कुर right option होगा तो चले चलते अगले question पर देखिए क्या कह रहा है इसमें कह रहा है कि कहौन सबरित आजाएगा तो option number A आपका विल्कुर right option होगा क्योंकि यहां से ऐसा अवरित कहां सबरीत बनेगा यहां पर बनेगा तो option number A आपका विल्कुर right होगा क्योंकि देख लीजिए यहां पर ऐसा चेत्र option number A भी बत रहा है तो चलिए चलते अगने कुश्चन पर देखिए क्या कह रहा है कि निर्देश में दिया गया है कि प्रशने संके 25-28 में बाई और प्रशने चीतर दर्साया गया है तथा दाइं और A कामा B कामा C और D से चिन्नी 4 उत्तर चीतर दर्साया गया है किसी दर्पड की यक्स वाई के अनुदिस रखे जाने वाले प्रशने चीतर में सही दर्पड प्रतिविम को उत्तर चीतर से चुने अपने उत्तर को दर्साने के लिए ओयमार उत्तर पत्रिका में प्रशने की संगत संके के सामने वाले वृत को पाला करें मतलब दोस्तों इनमें सी यह बताना है जहां पर एक्स वाई है वहां पर दर पर रखके देखिए कि वहां पर दर पर लगाए तो उसका आपोजिट क्या बनेगा वही आपका एंसर होगा तो यहां पर देखिए कि यहां पर दर पर रखा गया तो इसका आपोजिट बनेगा तो इसका आपोजिट कैसा बनेगा इसका आपोजिट बनेगा आपसन नमबर बी बनेगा इसका आपोजिट क्योंकि देखिए यहां पर इसे परटेगा तो ऐसे आकर्ती बनेगी ऐसी हो जाएगी यहां पर तीर चली आएगी तो यह जो तीर है यह उल्टी हो जाएगी यहां पर आ जाएगी और यह वरित यहां पर आ जाएगा तो आपका आपसर नमबर भी आपका बिल्कुर राइट ह चली चलते हैं अगले कुछन पर देखिए इसमें क्रॉप लिखा है तो यहां पर दर पर रखा गया तो क्रॉप का उल्टा क्या हो जाएगा पी ऐसे बन जाएगा ओ ऐसे बन जाएगा आर ऐसे हो जाएगा और सी ऐसे हो जाएगा तो आप सन नंबर कौन से मिल रहा है आपका तो आपसान नमबर भी आपकर बिलकुल राइट हो आपसन होगा क्योंकि इसमें देखिए चारो अच्छर उल्टे हैं बाकिसम में कहीं न कहीं mistake हुआ है तो चली चलते अपने अगले question पर देखिए क्या कह रहा है कि option number 27 में देखिए question number कि यहां पर दर पर रखा गया तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा तो आपसन number यह आपकर बिल्कुर right option होगा क्योंकि देखिए ऐसी आकरती कहां पर बनेगी इसका उल्टा हो जाएगा तो यहां पर चलाएगा और यहां पर इसका उल्टा हो जाएगा तो यहां पर color हो जाएगा तो आपसन number A आपका बिल्कुर right option होगा तो चली चलते हैं अगले question पर देखिए क्या कह रहा है कि इसमें देखिए कि अठाइट नंबर कुश्चन क्या कह रहा है यहां पर दर पर रखाएगा तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा तो यह यहां पर है तो ऐसे हो जाएगा करती जो कि ऐसे बन जाएगा तो आपसन नंबर सी आपका बिलकुर राइट अपसन होगा तो चली चलते हैं अपने अगले कुश्चन पर देखिए क्या कह रहा है कि निर्देश में दिया गया है कि प्रस्ण संक्या 29 से 32 में बाई और प्रस्ण चित्र में दरसाए अनुसार कागज के एक टुकड़ो को ताह देकर पंच किया गया तथा दाइं और एक आमा भी कामा सी और दी चिन्नी चार उत्तर चित दरसाए गये हैं कागज के टुकड़े के इत्ता को खोलने पर हुआ है जिस प्रकार दिखेगा वैसा ही चित उत्तर चित्र में चुने तथा अपने उत्तर को दरसाने के लिए वह यमार उत्तर पत हो जाएगा तो देखिए 29 नंबर कुशन में देखिए कि एक कागज को चार बार फोल्डिंग की आ गया है और उस पर ऐसा बनाइये गया तो ऐसा आपका कहा बनाई जाया तो यहां पर यह जब खूले का तो यहां पर भी बन जाएगा तो ऐसे यह पर भी बन जाएगा तो चारों तरफ बन जाएगा तो आपसे नमबर सी आपका बिल्कुल राइट होगा आप लोग काट कर भी देखे लीजिएगा तो चलिए चलते अगले कोश्चन पर देखिए क्या कर रहा कि कोश्चन नमबर 30 में देखिए कि एक कागज को चार बार फोल्डिंग किया गया है तो यहाँ पर ऐसी कटिंग की गई है तो जब इसे खोलेंगे तो यहाँ पर आजाएगा तो यह वाला भाग यहाँ पर भी आजाएगा और ऐसे खोलेंगे तो यह वाला भाग यहाँ पर भी आजाएगा तो आपसन नमबर तो चलिए चलते हैं अगले कोश्चन पर देखिए इसमें भी चार बार फोल्डिंग किया गया है इसको दुबारा खोलेंगे जब तो यह वाला वृत यहां पर भी आ जाएगा फिर चारों तरफ खूलता चलाएगा तो आपसन नंबर यह आपका बिल्कुर राइट आपसन हो होगा है आप लोग काओस को कट्झन करकर भी देख लीजिए गा तब समझ में आ जाएगा और समंझ में आ जाएगा आप लोगों को तो चलिए चलते हैं अगले कुश्चन पर देखिए क्या कह रहा है कि इसमें भी कट्टिंग होगी तो चार बार फोल्डिंग किया गया है खूला जाएगा तो चार ही वृत होंगे और इसमें भी एक त्रिबुच को ऐसे जुड़ेगा तो एक वर्ग बन जाएगा तो चली चलते हैं अगले क्वेश्चन पर दीखे क्या करा कि प्रस्ण संख्या 33 से 36 में बाई और एक प्रस्ण चिन्न दिया गया तथा दाई और एक आमा भी कामा सी और डी से चिन्न चार उत्तर चित्र दर्शाय गये हैं उत्तर चीतर में उस चीतर का चैन करें जीसे प्रस्ण चिन में आकर्ति को अलाग अला करके दिया गया है तो आकर्ति को मिलाने पर कौन से आकर्ति बनेगी तो वह ही आपका एंसर होगा तो चलिए देखते हैं तो 33 नमबर कुश्चन में देखिए कि तीन त्रिबूज हैं जो की एक बढ़ा है और दो चोटे हैं तो आपसं नमबर B आपको बिलकुल राइट आपसं होगा अगि आपका राइट आपसं होगा तो देखते हैं चली चलते हैं अपने अगले कुश्चन पर तो आपसन नमबर बी आपको यहां पर आपकर राइट होगा तो चलिए चलते हैं अगले कुश्चन पर देखिए क्या कह रहा है कि 34 नमबर कुश्चन देखिए कि ऐसी चार आकर्टी है चार आकर्टी को मिलाने पर कैसी आकर्टी बनेगी तो ऐसी आगरती बनेगी कि नहीं ऐसी बनेगी फिर यहां ऐसे ऐसे तो आपसन नमबर डी आपका बिल्कुर राइट आपसन होगा तो चलिए चलते हैं अगले कुश्चन पर देखिए तो चार वर्ग हैं तो चार वर्ग को मिलाने पर कैसी अकति बनेगी इसमें देखिए तो चार वर्ग को मिलाने पर आपको आपसन नमबर भी आपका बिल्कुर राइट आपसन होगा क्योंकि यहाँ पर भी देखिए चार वर्ग हैं बाकिसम में इसमें तीन वर्ग है इसमें भी तीन चेतर भूज हैं तो आपसन नमबर भी आपका बिल्कुर राइट आपसन होग क्योंकि इसी में चार वर्ग हैं बाकिसम में तीन हैं तो चलिए चलते हैं अगले कुश्चन पर देखिए इन में से क्या कहा है कि दो त्रिभुज हैं और दो ऐसी आकरती हैं इसको मिलाने पर कैसी आकरती बनेगी तो देखिए कि आपसन नंबर क्योंकि ऐसी मिलाने पर एक त्रिभुजी यह हो गया और ऐसी आकरती मिलाने पर आपका आपसन नंबर सी बिलकुर राइट होगा तो चलिए चलते हैं अगले कोश्चन पर देखिए क्या कह रहा है कि निर्देश में दिया गया है कि प्रश्न संख्या 37 से 40 में बाई और एक प्रश्न चीतर दिया गया है तथा दाई और एक कामा भी कामा सी और टी से चिन्नी चार उत्तर चीतर दर्साए गये हैं उत्तर कित्रों में से उस चीत्र को चुने जिसमें प्रस्णिशित्र छिपा संभली थे अपने उत्तर को दर्षाने के लिए ओयमार उत्तर पत्रिका में प्रस्ण की शंगत संख्या की सामने वाले वृत को काला करें, तो मतलब दोस्तों हमें इसमें ये बताना है कि कौन से चिपी हुई आकरती है, तो आपको ये दे दिया गया, question, तो यही आपको ढूरा है कि, कौन से आकरती में चिपी हुई है, तो चलिए डूरते हम, तो आपसन नमबर A में देखिए क्योंकि यहां पर देखिए कि ऐसी आकरती है ऐसे बनी है बीच में वृत है और यहां पर ऐसी बनी है तो आपसन नमबर A आपको बिल्कुर राइट आपसन होगा बागी सब आपसन में नहीं है तो चलिए चलते हैं अगले पुछन पर देखिए क देख लिए आपको बिल्कुर आपर देख लिए और यहां पर यहां पर देख लिए आ हैंग्याट। तो चली चलते हैं अगले कुष्यन पर कुशन में देख सके हैं तो देखते हैं इस मैस क्या होगा Miss मिल रही कुलों कि दिया गया है ऐसी आकर्ती कहां पर मिलेगी तो तो दोस्तों वीडियो को पूरत देखें लाइक करिए सब्सक्राइब एंड सेजर तो ऐसी important वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा तो आपको exam में एक भी question नहीं गलत करना है तो ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेगी ऐसे अच्छे अच्छे question तो चली चलते हैं अब हम लोग आपको अब कल मिलते हैं